हेलो, गुड इवनिंग, नमस्कार, वेलकम ऑल ऑफ यू. आप सभी का स्वागत है कटारे इंस्टीट्यूट पर। मैं हूं Mukesh katare. दोस्तों, आज की जो क्लास है ये हमारी रहेगी मेंस को लेकर के, मुख्य परीक्षा को लेकर के, और इसमें जो पेपर फोर है एथिक्स, इसमें आते हैं thinker, जो विचारक हैं, चिंतक हैं, उनसे संबंधित है। आज के जो thinker हैं उनका नाम है महावीर स्वामी। ये न सिर्फ 2022 के लिए, इवन 2019 की जो एडिशनल जो मेंस होगी उसके लिए भी उतने ही महत्वपूर्ण हो जाते हैं। सिर्फ शब्द सीमा का अंतर रहता है कि वहाँ पर जो फुल क्वेश्चन था उसकी वर्ड लिमिट कुछ अलग है और यहाँ पर जो फुल क्वेश्चन आएंगे उनकी वर्ड लिमिट अलग है, लेकिन कंटेंट दोनों के लिए एक जैसा रहेगा। इसलिए ये जो लेक्चर है ये दोनों के लिए ही इक्वली फ्रूटफुल होगा। इसमें आप एक पेपर पेन लेकर के मेरे साथ में जो मैं पॉइंट डिस्कस करूंगा उनको आप नोट कर सकते हैं, अपने नोट्स बना सकते हैं, छोटे-छोटे सिनॉप्सिस बना सकते हैं। तो यहाँ हम बात कर रहे हैं महावीर स्वामी की जो नैतिक शिक्षाएं उनके बारे में। ना, पुरानी जो प्लेलिस्ट है उसमें पुराने वीडियो भी हैं तो वो भी काफ़ी हेल्पफुल रहते हैं, लेकिन नए जो रहते हैं, कुछ नए अपडेट हैं तो वो और भी ज़्यादा काम के रहते हैं। तो इसलिए ये पुराने और नए दोनों के लिए ही काम का रहेगा। महावीर स्वामी, तो सबसे पहले तो इनके बारे में जो सामान्य जीवन परिचय है, हिस्ट्री में जो हम सब पढ़ते हैं, वो भी यहाँ पर हम एक बार रिपीट कर सकते हैं कि जैसे ये क्या थे, तो ये आ, धर्म धर्म सुधारक भी माने जाते हैं, है ना। तो ये धर्म सुधारक के रूप में भी इनका, प्लस दूसरी तरफ ये दार्शनिक हैं, फिलोसफर के रूप में भी जाने जाते हैं, ये सामाजिक विचारक के रूप में भी जाने जाते हैं। तो ये सब नाम जो है इनके जब हम इंट्रो करेंगे उसमें आप एड ऑन कर सकते हैं कि महावीर स्वामी प्राचीन भारत के एक महान धार्मिक, दार्शनिक और सामाजिक विचारक थे, सुधारक थे, जैन धर्म के दर्शन के प्रवर्तक थे, है ना। ये सब बातें आप उसमें सेंटेंस के तरीके से जोड़ सकते हैं। फिर आती है इनके जन्म के बारे में। तो इनका जो जन्म था लगभग पाँच सौ दस ईसा पूर्व में, एनसीईआरटी की किताब में अगर कुछ चेंज है तो वो आप लिख लेना। तो ये जन्म इनका हुआ था उत्तर बिहार के कुंडल ग्राम नामक एक स्थान पर हुआ था। इनको चाहें तो आप शॉर्ट में दो लाइन में भी लिख सकते हैं कि यहाँ पर जन्म हुआ था, इनके पिता का नाम, माँ का नाम, पत्नी का नाम, ये सब चीजें मेंशन कर सकते हो। तो कुंडल ग्राम में हुआ था, एक राज परिवार से संबंधित थे ये, वहां पर इनका जन्म हुआ था। पिता का नाम जो था वो अब आप सभी को मालूम होगा, नहीं पता है तो आपको मैं बता देता हूँ, सिद्धार्थ जो थे वो इनके पिता का नाम था। इनकी माँ का नाम जो था, माँ का नाम था त्रिशाला या त्रिशला, ठीक है। इनके जो बचपन का नाम या वर्धमान भी कहा जाता है, तो बिहार में वैशाली इनका जन्म स्थान जो है, ये कुंडल ग्राम जो है ये वैशाली के नाम से भी काफ़ी पॉपुलर है, ठीक। इनका विवाह जो हुआ था यशोदा से, और उन्हें एक पुत्री हुई थी जिसका नाम प्रियदर्शनी या अनोजा के नाम से भी हम जानते हैं। तो ये इनके जीवन परिचय यानी शॉर्ट में वो सारी बातें हो जाती है।
अब महावीर स्वामी जो थे, इन्होंने क्या किया था, अपना गृह छोड़ दिया था, घर त्याग कर दिया था, तो 30 वर्ष की आयु में ये संन्यासी हो गए और ज्ञान की खोज में लगभग 12 वर्षों तक, 12 ईयर तक ये कठोर तपस्या करते हैं, तब जाकर के इन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। इस ज्ञान प्राप्ति को हम कैवल्य भी कह सकते हैं कि इन्हें कैवल्य की प्राप्ति हुई। और 468 ईसा पूर्व में पावापुरी में इन्होंने अपने प्राण त्याग दिए, यानी पावापुरी में क्या हो जाता है, महापरिनिर्वाण कह सकते हैं। अब हम एथिकल पॉइंट ऑफ व्यू से इस प्रश्न को सोचेंगे, नैतिकता की दृष्टि से इनके विचारों को समझेंगे, तो महावीर स्वामी चूंकि एक दार्शनिक हैं, फिलोसफर हैं, तो दार्शनिक विचारधारा का विकास करते हैं। चूंकि वैदिक धर्म में जो बुराइयां आई हुई थी, तो बुराइयों की प्रतिक्रिया स्वरूप जैन, बौद्ध और भी विभिन्न धर्मों का जन्म हुआ था, है ना। तो ये महावीर स्वामी ने जो अपना एक विचार जो दिए थे वो किसी एक कम्युनिटी को टारगेट करके नहीं दिए हैं, यानी ये जो इनके विचार हैं, महत्वपूर्ण पॉइंट यहाँ हमारे काम के मिल जाते हैं कि सभी वर्गों के लिए थे, आप किसी भी पंथ के हों, कैसे भी हों, उन सब के लिए थे। सत्य और अहिंसा को इन्होंने बहुत अधिक जोर दिया हुआ है, तो सत्य अहिंसा पर आधारित इनके उपदेश थे। ठीक है, तो ये सब बातें जो हैं वो हमारे यहाँ पर काम आएंगी इनके विचारों को जानने के लिए। ठीक, तो सत्य अहिंसा इसका प्रयोग करते हुए उन्होंने अपने ज्ञान को, ज्ञान प्राप्ति के लिए कहा है कि किसी भी प्रकार का राग, राग का मतलब हो जाता है स्नेह ना रखना। आ, कोहली जी नमस्ते, गुड इवनिंग। राग यानी स्नेह ना रखना। द्वेष का मतलब होता है किसी से घृणा या नफरत, ऐसे विचार ना रखना। राग पर भी आपको विजय प्राप्त करनी चाहिए, द्वेष पर भी विजय प्राप्त करना चाहिए। जब आपका अफेक्शन नहीं रहेगा तो फिर आप किसी भी दुख, मोह, इन सब चीज़ों से निकल सकते हैं। महावीर स्वामी जो थे जैन धर्म के 24वें तीर्थंकर थे। ये बातें भी आप इंट्रो में जोड़ सकते हैं। ठीक है, तीर्थंकर या इसी को अरहत भी कहा जा सकता है। तो तीर्थंकर की जगह आप नए शब्द का प्रयोग करेंगे, दूसरे स्टूडेंट से कुछ नया लिखेंगे तो स्वाभाविक है आपको कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट नंबर के रूप में हो सकता है। यानी तीर्थंकर या अरहत का मतलब है इक्विवेलेंट ऑफ गॉड, यानी ईश्वर समझे जाते थे। ठीक है, तो अब जैन धर्म में जो बातें की थी, अन्य आचार्यों ने भी की थी, उन सबसे आगे बढ़ करके अब हम चलते हैं कहाँ पर कि महावीर स्वामी की जो फिलॉसफी है, यानी इनकी जो दार्शनिक विचारधारा है, उस पर टारगेट करते हैं। यानी वही चीज़ें हमें समझने को हैं और वही लिखने को है। ठीक, तो दार्शनिक विचारधारा से हम क्या पॉइंट ग्रहण कर सकते हैं?
विभिन्न वर्गों के लिए, किसी भी कम्युनिटी का हो, किसी भी जेंडर का हो, इन्होंने जो अपने दार्शनिक विचार जो व्यक्त किए उनको अगर हम समराइज करें तो इन पांच पॉइंट के अंतर्गत इनको समराइज कर सकते हैं। जैसे पहला आता है त्रिरत्न, थ्री ज्वेल्स जिन्हें हम जैन धर्म के मान के चलते हैं। ये जो त्रिरत्न है इसी को हम क्या कह सकते हैं, ये जैन धर्म का एक प्रकार से नीति शास्त्र है। वो त्रिरत्न कौन से हैं, तो सम्यक ज्ञान, सम्यक आचरण, वो वाली बातें हैं, उनको आगे देखेंगे। दूसरा जो इनके विचारों को हम फिलॉसफी विचारधारा को, तो वो पंच महाव्रत के रूप में ले लिया जाएगा। तीसरी हेडिंग के अंतर्गत हम क्या रख सकते हैं, तो यहाँ पर महावीर स्वामी जी का जो मनोविज्ञान है, साइकोलॉजी की हम बात करते हैं, उसको रख लेंगे। महावीर स्वामी जी का मनोविज्ञान एवं नैतिकता, इसको ले लेंगे। नेक्स्ट आता है फिर अनेकांतवाद का जो विचार इन्होंने दिया हुआ है उसको भी हमें समझाना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, फिर बाद में समझाना पड़ेगा। और उसके बाद एक और पॉइंट आ जाएगा स्यादवाद। तो ये पांच प्रमुख पॉइंट के रूप में हम महावीर स्वामी के जो दार्शनिक विचारधारा है उसको जान सकते हैं। एक एक करके इसको एक्सप्लेन करते जाते हैं। तो हम पहले जैन धर्म के जो त्रिरत्न है या जिसे जैन धर्म का नीति शास्त्र कहा जाता है उसको जान लेते हैं। तो त्रिरत्न में तीन बातें हैं। पहला आता है सम्यक दर्शन, इसी को दूसरे रूप में क्या लिखा हुआ है, सम्यक विश्वास के रूप में भी बताया गया। दूसरा क्या आता है जिसे कहते हैं सम्यक ज्ञान। आप मेरे साथ नोट करते चलेंगे तो बेनिफिट बहुत ज्यादा होने वाले हैं। तीसरा आता है सम्यक चरित्र। तो ये त्रिरत्न है, यानी महावीर स्वामी का दर्शन सिर्फ थ्योरेटिकल नहीं है कि सैद्धांतिक बातें नहीं की गई हैं। इनका दर्शन इन तीन रत्नों के आधार पर कैसा है, ये व्यवहारिक है, यानी इनको हम अपने व्यवहार में ढाल सकते हैं, देख सकते हैं। ठीक, देखिए मैं CGPSC को स्पेसिफिकली तो नहीं बता रहा हूँ, लेकिन चाहे MPPSC हो, चाहे CGPSC हो, कोई भी स्टेट PSC हो, महावीर स्वामी, जैन, बौद्ध, ये कॉमन हिस्ट्री के उसमें आते हैं। तो नॉर्मल से जो क्वेश्चन सभी में आते हैं उसमें भी पूछा जाएगा। बट यहाँ पर चूंकि हम मेंस की बात कर रहे हैं तो इसलिए मेंस का जो पैटर्न थोड़ा अलग हो जाता है। पीटी की जो बात है, सुबह जो मैं क्लास लेता हूँ, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो, पूरी हिस्ट्री दी गई है, उसमें आपके क्वेश्चनों के आंसर आपको मिल जाएंगे। तो एक बात हमारी यहाँ पर ये क्लियर हो जाती है, महावीर स्वामी का दर्शन न सिर्फ सैद्धांतिक है बल्कि व्यवहारिक भी है। व्यवहारिक होने के साथ साथ ये किस पर जोर देता है, ये फोकस करता है नैतिक आचरण पर। नैतिक आचरण, आचरण यानी बिहेवियर, हम कैसा व्यवहार करते हैं, और नैतिक का मतलब हो जाता है क्या सही और गलत में आपको अंतर पता होना चाहिए, सही का समर्थन करना चाहिए। ठीक है, तो नैतिक आचरण पर बल देते हैं। वो अपने दर्शन में मनुष्य को अपना जो परम लक्ष्य है यानी मोक्ष तक पहुंचने का जो मार्ग है, वो मार्ग कैसे प्राप्त होगा उसका निर्धारण करते हैं। और उस मार्ग के लिए वो ये तीन प्रमुख बातें बताते हैं, यानी ये त्रिरत्न है, तीन आभूषण है जिनके द्वारा मोक्ष के द्वार जो हैं वो खुल जाते हैं। ये हो गया। अब सम्यक दर्शन का मतलब क्या होता है? सम्यक दर्शन को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? इसे हम राइट फेथ भी कह सकते हैं ना, राइट फेथ। तो बहुत ज्यादा डिटेल में तो नहीं जाएंगे सम्यक दर्शन में, लेकिन पता होगा तो हम समराइज करके दो से तीन लाइनों में लिख सकते हैं। तो सम्यक दर्शन का मतलब होता है कि श्रद्धा रखना। अब श्रद्धा किसके प्रति रखना? सत्य के प्रति श्रद्धा रखना। यानी सम्यक दर्शन को एक लाइन में अगर हम डिफाइन करें तो सत्य के प्रति, सत्य यानी जो बिल्कुल सही है उसके प्रति श्रद्धा रखना सम्यक दर्शन है। जैन दर्शन के जो अनुसार ये माना जाता है कि तीर्थंकरों ने जो उपदेश दिए, जो उनकी शिक्षाएं थी, उनमें आंतरिक रूप से, यानी सिर्फ बाहर दिखावा नहीं, इंटरनली हमें उसमें विश्वास पैदा करना होगा, तभी मोक्ष मिल सकता है और बिना इसके मोक्ष प्राप्त नहीं हो सकता। यानी इसके लिए बात यह आ जाती है कि मोक्ष अगर परम सुख है तो ये व्यक्तिगत प्रयासों से मिलेगा, इसके लिए व्यक्तिगत प्रयास करने पड़ेंगे, और वो कैसे? राइट फेथ के द्वारा, उनके द्वारा बताए मार्ग के आधार पर ही ये प्राप्त हो सकता है, अन्यथा इसको प्राप्त नहीं कर सकते हैं। यानी सत्य के प्रति श्रद्धा रखने का अर्थ ये हो जाता है कि जो गलत है या जो मिथ्या है उससे बचना पड़ेगा, है ना। अब मिथ्या से बचना पड़ेगा तो मिथ्या दृष्टि के बारे में भी कहा जाता है कि मिथ्या दृष्टि जो है पांच प्रकार की होती है। जैसे शंका करना, यानी एक प्रकार से डाउट करना। इसी तरीके से यहाँ आकांक्षा जो है उसको भी मिथ्या दृष्टि में रख लिया जाता है। विचिकित्सा हो गया या अन्य दृष्टि प्रशंसा या अन्य दृष्टि संस्था, वो सब बातों में हम यहाँ पर आपको उलझाने की जगह आपसे सिर्फ एक लाइन की बात करेंगे कि सम्यक दर्शन यानी सत्य के प्रति श्रद्धा रखना। अब दूसरा पॉइंट देख लेते हैं, जिसमें दूसरे की बात क्या की गई थी, यहाँ पर सम्यक चरित्र की बात की गई थी ना। तो अब हम आ जाते हैं सम्यक चरित्र को डिफाइन कर लेते हैं, इसको भी शॉर्ट में कि सम्यक चरित्र, इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे? सम्यक चरित्र को इंग्लिश में कहा जाता है राइट। सम्यक चरित्र की बात करते हैं तो सम्यक चरित्र को बोलते हैं राइट कंडक्ट।
ठीक, तो राइट कंडक्ट का मतलब क्या हो जाता है कि ऐसा व्यवहार जो कैसा होना चाहिए, यानी व्यक्ति को अपने मन, अपने वचन और अपने कर्म, इन तीनों पर नियंत्रण स्थापित कर लेना चाहिए। यानी आपके मन पर भी आपका नियंत्रण हो, आपकी वाणी पर आप क्या बोलते हैं इस पर भी नियंत्रण हो, और आपकी एक्टिविटी पर भी आपका नियंत्रण हो, तब उसे कहा जाता है सम्यक चरित्र यानी राइट कंडक्ट। ठीक, यानी जैसे एक शब्द आता है आसक्त होना। आसक्त होना यानी किसी के प्रति आप बिना आ, सोचे विचारे और उसके फेवर में काम करने लगते हैं। तो यहाँ आसक्ति की जगह अनासक्ति की बात की जाती है। यानी सामान्य शब्दों में अगर हम इसको बोलें कि वे कार्य करना जो कि हितकर होते हैं, हितैषी होते हैं, वो काम करना, ना कि उन कार्यों को किया जाए जिससे किसी को नुकसान पहुंचता हो, जिससे किसी की हानि होती हो, तो उन कार्यों पर यहाँ पर ये दर्शन रोक लगा देता है, उस पर वर्जना आरोपित कर देता है। तो इसका मतलब यही है कि सम्यक चरित्र के पालन से ही जो जीव है वो अपने कर्मों से मुक्त हो जाता है। यानी सभी के लिए ये बात कर देते हैं। तो ये हो गया सम्यक जो क्या बोलना चाहिए, सम्यक चरित्र या राइट कंडक्ट हो जाता है। तीसरा जो था वो क्या था उसके बारे में बात करेंगे, वो है सम्यक ज्ञान। तो शॉर्ट में सम्यक ज्ञान यानी ये क्या हो जाएगा, तो सम्यक ज्ञान का मतलब हो जाएगा राइट नॉलेज। ठीक है, तो सम्यक ज्ञान का मतलब सिंपल सा है, जैन दर्शन ये कहता है या महावीर स्वामी की विचारधारा ये कहती है कि जीव और दूसरी तरफ आते हैं अजीव, है ना, दोनों की बात करते हैं, जीव और अजीव, यानी मूल तत्वों का ज्ञान प्राप्त करना, ये सम्यक ज्ञान। सम्यक ज्ञान होगा तभी व्यक्ति जीव में और अजीव में क्या कर पाएगा, डिफ्रेंशिएट कर पाएगा, भेदभाव कर पाएगा। अन्यथा आप ये सम्यक ज्ञान के बिना क्या जीव है और क्या अजीव है उसमें अंतर नहीं कर सकता है। यानी महावीर स्वामी सिंपल सी बात करते हैं कि अज्ञान जो है वो विरोध करता है ज्ञान का, अज्ञान ज्ञान का विरोधी है और अज्ञान है इसीलिए उसके मार्ग में वंदन है, बाधाएं हैं।
और यही बंधन क्या कर देते हैं कि व्यक्ति को मोक्ष की प्राप्ति से रोक देते हैं, प्रोहिबिटेड कर देते हैं। और ज्ञान का जो सही रूप है वो क्या बता देता है, वो आपको बता देता है कि कौन सा जीव है और कौन सा अजीव है। इस अंतर को जब जान जाता है व्यक्ति तो वह बंधनों से मुक्त हो जाता है और उसे मोक्ष प्राप्त हो जाता है। ठीक है, तो जैन दर्शन में सम्यक ज्ञान यानी बौद्धिक ज्ञान या शास्त्रीय ज्ञान ना होकर के इसे भी उन्होंने एक आंतरिक अनुभूति माना है। इसके लिए आपके पास डिग्रियां होना जरूरी नहीं है, ये सिर्फ एक फील करने वाली बात है। अगर आंतरिक अनुभूति हो जाती है तो व्यक्ति हमेशा के लिए अपने उन बंधनों से मुक्त कर सकता है। तो ये थे तीन प्रमुख जिन्हें यहाँ पर क्या हमने शुरुआत में समझा था ना कि पांच हेडिंगों के अंतर्गत इनकी दार्शनिक विचारधारा को कंप्लीट करेंगे। तो पहले त्रिरत्न हो गए, एक एक दो दो लाइन में ही आप इनको बता सकते हो। अब आ जाते हैं कि पंच महाव्रत। तो पंच महाव्रत जो हैं वो क्या होते हैं, इन्हें फाइव ग्रेट वोज भी कहा जाता है। तो जैन दर्शन में चाहे वो गृहस्थ हो या फिर वो भिक्षु हो, दोनों के लिए ही इनके बारे में बात की गई है। दोनों पर ये समान रूप से लागू हो जाते हैं। वो कौन-कौन से पंच महाव्रत हैं, तो उन पंच महाव्रतों को समराइज कर लेते हैं। इसमें अहिंसा आ जाती है। तो सबसे पहले अहिंसा, इसको ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं क्योंकि अहिंसा तो आप जानते ही हैं। लेकिन जैन दर्शन में अहिंसा को थोड़ा कठोर शब्दों में माना गया है, यानी किसी भी प्रकार की हिंसा को क्या करना है, छोड़ देना है, यानी हिंसा का परित्याग कर देना है। हिंसा मनसा वाचा कर्मणा, यानी मन से, वचन से, कर्म से कोई हिंसा नहीं। और सभी धर्मों में हिंसा के लिए अगर देखा जाए तो कोई स्थान नहीं, कोई धर्म नहीं कहता है कि हिंसा करना चाहिए। जैन दर्शन सन्यासी को इस अहिंसा नामक व्रत का पालन करने के लिए, बल्कि अहिंसा का पालन कठोरता से करने के लिए जोर देता है। इसीलिए मनुष्य के लिए जीव हत्या न करने का आदेश दिया जाता है। ठीक है, तो अहिंसा यहाँ एक हो जाता है। तो मन, वचन और कर्म से इसका पालन करना चाहिए। हिंसात्मक जो कर्म करते हैं उनको भी अहिंसात्मक कर्म करने के लिए प्रेरित करना चाहिए। तो ये दो तीन तरीके से आप इसको लिख सकते हो। दूसरा आ जाता है जैसे हम सत्य यानी पंच महाव्रत की बात की जाती है, तो नेक्स्ट, नेक्स्ट जो आएगा सत्य। तो जैन दर्शन में अहिंसा के बाद सत्य के पालन की बात की गई है। सत्य का मतलब ही हो जाता है कि जो असत्य है उसको छोड़ देना, यानी असत्य का परित्याग कर देना।
इसका मतलब वो ये कहते हैं कि व्यक्ति यदि झूठ बोलता है तो झूठ बोलने पर क्या होता है, व्यक्ति जो है वो उन्नति के स्थान पर किधर जाता है, अवनति के रास्ते की ओर प्रस्थान करता है। और जब अवनति के ओर प्रस्थान करेगा, यानी जब वह झूठ बोलेगा, असत्य करेगा, तो इसका मतलब है कि उसके अंदर मोह भी आएगा, लालच आएगा, वह द्वेष भी रखेगा किसी दूसरे से, नफरत भी करने लगेगा, राग भी आएगा। तो इन विचारों के इन इनकी जब उत्पत्ति होगी, यानी जब किसी के मन में द्वेष आ जाता है तो किसी के प्रति उसके मन में बुरे विचार आते हैं, मानसिक रूप से एक प्रकार से ये हिंसा के समान होता है। तो इसलिए सत्य जो दूसरा उनका फिलॉसफी हो जाती है। नेक्स्ट तीसरी जो बात की गई है यहाँ अस्तेय की बात की जाती है पंच महाव्रतों में। अस्तेय का मतलब क्या हो जाता है, इसे नॉन स्टीलिंग भी कहते हैं, यानी इसे अचौरी भी कहा जाता है, चोरी ना करना, चोरी ना करना। ये सब धर्म संबंधी तो विचार हैं ही, लेकिन वास्तव में ये नैतिकता संबंधी विचार हैं जो सभी पर समान रूप से लागू होते हैं। तो जीवन का अस्तित्व जो है वो धन पर निर्भर करता है, ऐसा जैन दर्शन मानता है। यानी धन को मानव का बाह्य जीवन कहा गया है, लेकिन उसके लिए चोरी करना या उसका अपहरण करने पर यह जोर नहीं देता है। अगर कोई चोरी करके, अपहरण करके धन एकत्रित करता है तो इसको हिंसा माना जाता है। तो अस्तेय को बहुत बड़े रूप में व्याख्यायित किया गया है, यानी सिर्फ चोरी ना करना ही नहीं, बल्कि चोरी का सामान ना खरीदना, यानी चोरी का माल न खरीदने की भी बात की जाती है। अगर व्यक्ति कोई नाप तोल की चीजें बेचता है या खरीदता है तो उसको ठीक नापे तोले, उसको कम नहीं करे। वस्तु का जितना विक्रय मूल्य या क्रय मूल्य है जो भी, तो उसमें बढ़ोतरी घटोतरी ना करे। जो प्राइज होते हैं उसको अनावश्यक बढ़ा करके लूटपाट ना करे। इसका मतलब अस्तेय में ये भी आ जाते हैं, ये सारे पॉइंट जो हैं वो इसमें इंक्लूड किए गए हैं। ठीक है, तो तीसरा ये अस्तेय हो जाता है। नेक्स्ट ब्रह्मचर्य। ब्रह्मचर्य जो है, ब्रह्मचर्य का अर्थ हो जाता है एक प्रकार से कि व्यक्ति को, व्यक्ति का अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण होना चाहिए, इंद्रियों पर नियंत्रण होना चाहिए। दूसरे शब्दों में कहें कि व्यक्ति को काम वासना से बचना चाहिए। जैन दर्शन में इस ब्रह्मचर्य पर महावीर स्वामी के द्वारा बल दिया गया। यानी अपनी पत्नी को छोड़कर किसी पराई पत्नी, पराई स्त्री के साथ रहना या दुराचरण, दुराचारणी स्त्री से बचना, अश्लीलता का त्याग करना, ये सब बातें इसमें आ जाती हैं। तो कुल मिलाकर आप इसको सिंपल शब्दों में लिखें तो यही कह सकते हैं कि व्यक्ति को अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण स्थापित करना। जब व्यक्ति अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण स्थापित करेगा तो ना तो वह वासना के फेर में पड़ेगा, ना किसी के प्रति आसक्ति होगी, ना किसी के मोह में पड़ेगा, यानी वह मोक्ष को प्राप्त करेगा। और लास्ट में जो आता है पांचवा, उसे कहते हैं अपरिग्रह। अपरिग्रह का मतलब क्या हो जाता है? अपरिग्रह का मतलब सिंपल हो जाता है कि आवश्यकता से अधिक धन एकत्रित ना करना, यानी कि लालच न करने से संबंधित चीजें आ जाती हैं। जमाखोरी ना करना। एक गृहस्थ को, चाहे गृहस्थ हो चाहे भिक्षु हो, वह सिर्फ उतना एकत्रित करे जितना कि उसके परिवार के जीवन यापन के लिए आवश्यक होता है। अगर उससे अधिक संचय करेगा, संचय करने में कष्ट होगा, फिर उसको रखने में कष्ट होगा, उसके उपभोग पर कष्ट होगा। ये पांच जैन दर्शन के संबंध में हो जाते हैं। तो आपको यही दो दो तीन तीन लाइनों में लिख देना चाहिए। इस पर अलग से भी पूछ सकते हैं तो वहां पर भी आप इनको बता सकते हैं। नेक्स्ट अगला पॉइंट क्या आता है? अगला पॉइंट आता है महावीर स्वामी के जो दार्शनिक विचारों के अंतर्गत महावीर स्वामी का मनोविज्ञान, साइकोलॉजी और नैतिकता, ये तीसरी हेडिंग बन जाती है। इसमें क्या लिखेंगे? देखो, महावीर स्वामी का जो दर्शन है उसमें व्याख्या की गई है किसकी? जीवन की, लाइफ की व्याख्या की जाती है। और जीवन की व्याख्या जो की गई है तो जीवन क्या है इसमें, तो जीवन को यहाँ पर मनोवैज्ञानिक तत्व के रूप में दिखाया जाता है, निरूपित किया जाता है, यानी उसको बताया जाता है। जैन दर्शन में मनोविज्ञान का यानी साइकोलॉजी को एक प्रकार से व्यवहारिक स्वरूप प्रदान किया गया है, प्रैक्टिकल वे में इसको प्रस्तुत किया जा रहा है, ठीक है। और इसी साइकोलॉजी के रूप में इसको बताते हुए, यानी जीवन की उस साइकोलॉजी को समझते हुए उसकी उपयोगिता, उपयोगिता का मतलब यूटिलिटी, दूसरी तरफ उसकी व्यवहारिकता प्रैक्टिकलिटी कह सकते हो। तो इन सब चीजों की इसमें बात की गई है। तो यहाँ मनुष्य मनोवैज्ञानिक रूप से जीवन की उपयोगिता और उसकी व्यवहारिकता को जानने के लिए महावीर स्वामी के द्वारा यहाँ पर तीन विषय बताए गए। एक लिखा गया है मन, दूसरा लिखा गया है उसमें लेशिया और तीसरा लिखा गया है कषाय। तो जैन दर्शन में मन यानी आत्मा के अनुभव या संवेदन का एक साधन माना जाता है। इसका कार्य इंद्रियों की तरह है, लेकिन यह इंद्रियों से अल-, अलग माना जाता है, यानी इसे हम कह सकते हैं अइंद्रिय कह सकते हैं। इंद्रियां क्या होती हैं? एकनिष्ठ होती हैं, लेकिन मन जो है ये एकनिष्ठ ना होकर के ये स्वार्थ ग्राहक होता है। यानी इस मन का क्षेत्र जो है बहुत अधिक असीम है, विशाल है, एक क्षण में जहां चाहे वहां पर भ्रमण कर सकता है। तो महावीर स्वामी ने इसे क्या माना है? इसे जड़ रूप में माना है और इसको चेतन के रूप में भी बताया है। जड़ का मतलब हो जाता है मटेरियलिस्टिक फॉर्म में माना हुआ है, है ना। तो जीवन के जितने भी कार्य व्यापार होते हैं, चिंतन मनन इच्छा स्नेह घृणा तर्क राग द्वेष, ये सब मन के ऊपर निर्भर करते हैं। कभी आपका मन होगा तो किसी के प्रति आप अच्छा फील करते हो, कभी मन होगा तो उसी व्यक्ति के प्रति आप बुरा भी फील करने लगते हो, कभी किसी से आप घृणा करते हो, कभी किसी से द्वेष रखते हो। तो ये मन जो है ये क्या करता है, ये अगर अच्छा करता है तो इसमें हम कह सकते हैं एक प्रकार से ये आत्मा का विकास भी कर रहा है, और अगर मन के अंदर विचार नकारात्मक आ जाते हैं तो दूसरी तरफ ये क्या करता है, ये विनाश भी करने लगता है। क्योंकि ये चंचल है और मन पर विजय प्राप्त करना मुश्किल ही नहीं, मतलब बहुत ही एक इम्पॉसिबल सा टास्क समझ लो, अजेय कह सकते हैं कि मन को नहीं जीता जा सकता है। ठीक है, तो मन पर विजय प्राप्त नहीं की जा सकती है, लेकिन जैन दर्शन में इस मन को वश में करने के लिए कई सारी शिक्षाएं दी गई हैं। यानी मन के जो पांच हमारी इंद्रियां होती हैं, तो अगर हम मन को अपने वश में कर लेते हैं तो बड़ी ही आसानी से हमारी सारी इंद्रियां अपने वश में आ जाती हैं। और जब इंद्रियों पर विजय प्राप्त हो जाती है तो व्यक्ति विषय वासना से मुक्त हो जाता है, यानी किसी भी प्रकार के उसके बुरे आचरणों से वह दूर हो जाता है, उसमें एकाग्रता आती है, परम शांति का अनुभव करता है। तो मन को आप ऐसे व्याख्यायित कर सकते हो। दूसरा जो इन्होंने तत्व बताया उसे लेशिया कहा, यानी जैन दर्शन साइकोलॉजी के दूसरे पार्ट लेशिया की बात करता है। लेशिया का अर्थ होता है एक प्रकार से विचार, थॉट्स, या इसको दूसरे शब्दों में लिखें तो इसे हम मनोवृत्ति भी कह सकते हैं। मनोवृत्ति या उठने वाली वेव या तरंग के रूप में भी इसे हम जोड़ सकते हैं।
तो मानसिक जो वृत्तियां होती हैं, जैन दर्शन ये कहता है कि मन के विचारों में अलग-अलग प्रकार के वर्ण पाए जाते हैं जो आत्मा को प्रभावित करते हैं। इस आधार पर जो लेश्याएं होती हैं वो छह प्रकार की बताई गई हैं। तो वो जो छह प्रकार की लेश्याएं हैं उनमें गुण और अवगुण बताए जाते हैं, इसलिए उनका क्या करना चाहिए, व्यक्ति को त्याग कर देना चाहिए। और तीसरा पॉइंट आता है मनोविज्ञान के दर्शन में, जिसे कषाय कहा जाता है। कषाय का मतलब होता है कार्यों का बंधन। कषाय का मतलब हुआ कार्यों का बंधन, ठीक है। अब कार्यों का बंधन जिसके कारण मनुष्य बार बार क्या करता है, जन्म और मृत्यु के चक्र में उलझता रहता है, उसी के चक्र में फंसा रहता है। यानी साइकोलॉजिकली इसका मीनिंग ये निकलता है कि मनोविचार से आत्मा क्या हो जाती है, प्रदूषित हो जाती है, ग्रसित हो जाती है। तो मन में विभिन्न प्रकार के विकार उत्पन्न होते हैं, उन्हीं विकारों को कषाय कहा जाता है। तो महावीर स्वामी ने ऐसे कुछ कषाय का उल्लेख किया है, जैसे उन्होंने क्रोध की बात की है तो क्रोध एक प्रकार का विकार है। इसी तरीके से माया ये भी एक प्रकार का विकार है, लोभ ये भी एक प्रकार का विकार है, है ना, घमंड होना ये भी एक प्रकार का विकार है। तो कषाय को छोड़ करके भी मोक्ष की प्राप्ति की जा सकती है। ये महावीर स्वामी के तीसरे पॉइंट पर आ जाते हैं। नेक्स्ट आता है जो महावीर स्वामी के दार्शनिक विचारों में, जिसमें स्यादवाद के सिद्धांत का वर्णन किया गया था। स्यादवाद को अलग से भी पूछ देते हैं और नहीं तो इंटीग्रेटेड भी हमें ये लिखना चाहिए, ठीक है। कोई बता सकता है कि स्यादवाद क्या होता है? तो theory of relativity of knowledge के नाम से इसे जानते हैं। देखो, जब स्यादवाद अकेला पूछा जाए तो हम ये जरूर लिखेंगे शुरुआत में कि स्यादवाद जैन दर्शन का सबसे महत्वपूर्ण सिद्धांत है या महत्वपूर्ण सिद्धांतों में सम्मिलित है। यानी वास्तव में ये है क्या, तो ये ज्ञान का एक प्रकार से सापेक्षिकता वाला सिद्धांत है, रिलेटिविटी से जुड़ी हुई थ्योरी है। इसी को दूसरे शब्दों में क्या कह सकते हैं, इसे प्रमाण शास्त्र भी कहा जाता है। दूसरा नाम इसका प्रमाण शास्त्र है। जैन दर्शन ये कहता है कि प्रत्येक वस्तु, एवरी ऑब्जेक्ट, कोई भी वस्तु जो है उसके अनंत गुण होते हैं। अनंत का मतलब इन्फिनिटी और गुण यानी प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं। अब उन अलग-अलग प्रकार के जो गुण पाए जाते हैं, उन सभी गुणों का ज्ञान प्राप्त करना केवल वही लोग उन सब गुणों को प्राप्त कर सकते हैं जो पूरी तरीके से किसी भी प्रकार के बंधनों से मुक्त होते हैं। हर व्यक्ति उन अनंत गुणों को अनुभूत नहीं कर सकता है, यानी मुक्त व्यक्तियों के द्वारा ही उन गुणों को महसूस किया जा सकता है। साधारण जो व्यक्ति होता है, आम व्यक्ति जो रहता है, वह विभिन्न प्रकार के बंधनों से युक्त है, तो वह उस वस्तु के इतने सारे गुणों को तो समझ ही नहीं सकता। तो इसलिए उसका ज्ञान, यानी उस साधारण व्यक्ति जो अपने को ज्ञानवान समझता है, वास्तव में उसका ज्ञान कैसा है? अल्प ज्ञान है या आंशिक ज्ञान है या अपूर्ण ज्ञान है। अब अल्प ज्ञान, आंशिक ज्ञान, अपूर्ण ज्ञान होने के कारण वह व्यक्ति जो है वो क्या करेगा, उन चीजों को, वास्तविकता को नहीं समझ पाएगा। तो उस आंशिक ज्ञान को जैन दर्शन में एक नाम दिया गया है नय। नए किसी वस्तु को समझने के विभिन्न दृष्टिकोण हैं, अप्रोच है, नजरिया है, ये वास्तव में सच नहीं है। ये तो देखने वाले वाले की दृष्टि पर निर्भर करता है कि वह किस रूप में उसको देख रहा है। यानी यहाँ ये एब्सोल्यूट नहीं है, ये सापेक्ष सत्य हो जाएगा किसी भी वस्तु, किसी भी घटना को देखने के लिए। ठीक, तो वास्तव में कोई भी वस्तु जो है, किसी भी वस्तु के संबंध में हमारा जो डिसीजन होता है या हमारा जो निर्णय होता है वह पूर्ण रूप से सही नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि हमारा ज्ञान अपूर्ण है। जब ज्ञान हमारा आंशिक है तो हम किसी वस्तु के बारे में पूर्ण जानकारी कैसे लगा सकते हैं? यानी स्थान, काल, दृष्टिकोण, इन पर निर्भर करता है कि हम किसी वस्तु के बारे में क्या निर्णय ले रहे हैं। मनुष्य का ज्ञान एकांगी है, आंशिक है। जैन दर्शन में इसे स्यादवाद के रूप में जाना जाता है। तो स्यादवाद को समझने के लिए कहानी है ना, छह अंधे और हाथी, उनके बारे में बात की गई है। बड़ी इंटरेस्टिंग सी स्टोरी आपने सुनी होगी। अब वो अंधे हैं, हाथी के अलग-अलग अंगों को स्पर्श करते हैं, देख नहीं सकते हैं, और फिर उसके हिसाब से वो अपना निर्णय सुनाते हैं, है ना। तो हाथी के जिस अंग पर वो हाथ रखेंगे उसके बारे में वह अपना निर्णय बताएंगे। जैसे मान लो एक हाथी के पैर को पकड़ता है तो हाथी को वो खंबे जैसा समझता है, हाथी की कोई सूंड को पकड़ता है तो हाथी को अजगर जैसा समझता है, हाथी के अगर पेट को समझता है तो वह उसको आ, मतलब हाथी के पेट को अगर वो पकड़ता, टच करता है तो उसको कोई अन्य अनुभूति होती है। ठीक है, तो छह लोग एक ही ऑब्जेक्ट को स्पर्श करते हैं, मगर उन छह के छह का जो निर्णय है वो अलग-अलग निकल के आता है। कोई दीवार बताता है, कोई खंभा बताता है, कोई पंख बताता है। तो ये सारा का सारा जो सत्य है वो कैसा है? ये गलत है।
और यही हम सब पर लागू हो जाता है। यानी ये जो आंशिक ज्ञान की विचारधारा है यही स्यादवाद है। तो वर्तमान में अगर एक समाज में कोई वस्तु सही है, एक्सेप्टेड है, तो दूसरे समाज में वही वस्तु उतनी ही रिजेक्टेड भी हो सकती है और हो सकता है कि वह वस्तु या वह कृत्य वहाँ पर क्राइम के रूप में मान लिया जाए। ये है स्यादवाद, अलग से पूछा जाए। और फिर आते हैं हम अनेकांतवाद पर। जैन धर्म में अनेकांतवाद का सिद्धांत या जैन फिलॉसफी में अनेकांतवाद क्या कहता है, तो इसके बारे में भी वही बात करेंगे कि ये जैन दर्शन का महत्वपूर्ण सिद्धांत है। ये जो सिद्धांत है ये कौन सी थ्योरी से जुड़ा है, इस थ्योरी को हम तत्व शास्त्र कहते हैं। यानी इसमें सहिष्णुता, इसमें इंटीग्रिटी यानी कोऑर्डिनेशन समन्वय, इसमें कोएग्जिस्टेंस सह अस्तित्व, इन तीनों का एक प्रकार से सिद्धांत भी कह सकते हैं। यानी ये अनेकांतवाद का सिद्धांत ये मान के चलता है कि संसार की प्रत्येक वस्तु, एवरी ऑब्जेक्ट है अनंत गुण यानी इन्फिनिटी उसमें प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं। अनंत गुण है। हम जिस दृष्टिकोण से देख रहे हैं वस्तु उतनी ही नहीं है, उससे कहीं ज्यादा है, क्योंकि उस वस्तु को देखने जाने का जो दृष्टिकोण है वो अलग-अलग है, हर व्यक्ति के अपने नजरिए पर निर्भर करता है। तो वस्तु का विराट स्वरूप जो है वो अनंत है, धर्मात्मक है। तो जैन दर्शन प्रत्येक वस्तु के दो पक्ष होते हैं, एक को उन्होंने बोला है नित्यता, दूसरे को उन्होंने कहा है अनित्यता। नित्यता और अनित्यता। अनेकांतवाद के अनुसार वस्तुओं के अनंत गुण हैं, इनमें से कुछ गुण नित्य अर्थात स्थायी होते हैं, यानी इसको हम क्या मान लेंगे, ये स्थायी है, और कुछ गुण अनित्य हैं, यानी इनको हम स्थायी फिक्स नहीं कर सकते। स्थायी होते हैं यानी लगातार उसमें उपस्थित हैं, और ये अनित्य हैं, ये परिवर्तनशील हैं। ठीक है, जैसे चैतन्य आत्मा का नित्य गुण है, इसके विपरीत सुख दुख इच्छा कल्पना ये आत्मा के अनित्य गुण हैं जो आते जाते रहते हैं, बदलते रहते हैं। तो अनेकांतवाद ये जैन फिलॉसफी हो जाता है। ठीक, नेक्स्ट, अब महावीर स्वामी ने इतना ही नहीं, इसके अलावा भी अपने विचार स्पष्ट किए हैं, तो उन विचारों को भी आप लिख सकते हैं। ठीक है, जगत की वास्तविकता में वो विश्वास नहीं करते हैं, पुनर्जन्म संबंधी, कर्मवाद संबंधी, आत्मवाद संबंधी, अनीश्वरवाद संबंधी, जो कि हिस्ट्री की किसी भी किताब में आपको पढ़ने को मिल जाते हैं, वहां से उनको आप कर सकते हो। ठीक, अब इन महावीर स्वामी से संबंधित कुछ जो क्वेश्चन आए उसमें जैन दर्शन की वासनाएं पूछी गई थी, तो वासनाएं कौन-कौन सी हैं, वो चार वासनाएं बताई जाती हैं। क्रोध, क्रोध यानी जिसे एंगर कहा जाता है, मान या अभिमान या दूसरे शब्दों में से प्राइड भी कह सकते हैं, ग्रीड यानी लालच करना, लोभ करना, माया का मतलब एक प्रकार से हो जाता है इन्फेचुएशन बोल सकते हैं। ठीक, तो ये सब जो है महावीर स्वामी से संबंधित हो जाते हैं। तो इसमें जो कुछ पॉइंट आपको और पूछने हो तो उनको कमेंट बॉक्स में लिख के छोड़ सकते हैं, अगली क्लास में इस पर डिस्कस कर सकते हैं। अगले लेक्चर में हम गौतम बुद्ध को लेके आगे बढ़ेंगे। ये 2019 की एडिशनल मेंस जो है उसका भी टॉपिक है, और 2022 की जो मेंस होगी, 2021 की जो मेंस होगी उसके भी ये काम के हैं। तो thank you so much, take care. हाँ, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते जाएं, वीडियो पसंद आता है तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें।